नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में देखेंगे मैथ का टेन अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तीन क्रमागत समपूर्णांकों का योग चौवन है, इनमें से सबसे छोटा पूर्णांक ज्ञात कीजिए। कितना बोल रहा है? तीन बोल रहा है, तो इसको योग कितना है? चौवन है। ये चौवन लिखेंगे और तीन से भाग दे देंगे, कितना आ जाएगा? अठारह। ये अठारह क्या आ गया? बीच वाला। अब इसके एक बाद वाला कितना आ जाएगा? बीस आ जाएगा, और इसके एक पहले वाला सोलह। अब देखिए क्या पूछा, इनमें से सबसे छोटा पूर्णांक ज्ञात कीजिए। छोटा पूर्णांक कौन सा हो जाएगा? सोलह हो जाएगा। तो सोलह देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए में है, ऑप्शन नंबर डी में है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन। ये एक किसी काम का एक बटे छः भाग छः दिन में समाप्त करता है, बी उसी काम का दो बटे पाँच भाग छत्तीस दिन में समाप्त करता है। तो बताइए दोनों मिलकर काम को कितने दिन में करेंगे। ये जो है एक बटे तीन, यहाँ से जैसे भी होगा तो ऊपर से कट जाएगा, एक से तो छः कटेगा नहीं, तो तीन से यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इस जगह लिख सकते हैं ए बराबर, यहाँ पे लिख लेते हैं ए बराबर छः तिया कितना आ जाएगा? अठारह, या मल्टीप्लाई हो जाएगा, उलट के होगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ भी सॉल्व कर सकते हैं। अब ये जो है दो से ये कट जाएगा कितना बार में? अठारह बार में, और अठारह से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो बी बराबर कितना आ जाएगा? अठारह पंचे नब्बे। अब दोनों का एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम कितना आ जाएगा? नब्बे, तो अठारह पंचे नब्बे और नब्बे एका नब्बे। अब दोनों मिल के करेगा, टोटल कितना है? नब्बे, और ये पाँच एक छः, छः से भाग दे देंगे तो पंद्रह छक्के नब्बे, पंद्रह आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की छः गुनी है, चार वर्ष बाद पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की चार गुनी हो जाएगी। पुत्र और पिता की वर्तमान उम्र ज्ञात कीजिए। तो इसके लिए आपको हम दो तरीक तीन तरीका बताएंगे, एक ऑप्शन से और दो तरीका। तो चलिए सबसे पहला तरीका क्या, पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र से छः गुनी है, तो ये इसका सन मान लेंगे और इसका फादर मान लेंगे ये, तो ये एक होगा ये, तो ये कितना बोल रहा है? छः होगा। उसके बाद आगे पढ़ेंगे, चार वर्ष बाद उसके पुत्र की उम्र चार गुनी हो जाएगी, ये एक होगा तो अब चार हो जाएगा। अब देखना है इधर अंतर सेम करना है, बराबर है नहीं है, तब क्या करेंगे, नीचे में अंतर देखेंगे कितना है तीन का, तो ये तीन को ऊपर से मल्टीप्लाई करना है, ये दोनों तरफ तीन से मल्टीप्लाई कर दिए, और ऊपर में कितना है एक और छः, अंतर कितना है पाँच का, तो ये नीचे भी पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे। तो इसको मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ से ये तीन तीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे ये इसको, तो यहाँ से कितना आ जाएगा थ्री आ जाएगा, और ये कितना आ जाएगा अठारह आ जाएगा, यहाँ से अठारह आ गया ये वाला, और इधर कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, और इधर कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा। अब अंतर देखिए दोनों तरफ सेम है, मतलब कितना अंतर है, दो का अंतर है। दो का अंतर बराबर, या इधर से भी लिख सकते हैं चार, चार वर्ष बाद, तो यहाँ पे चार लिखेंगे, इससे कितना गुना, दो गुना ज़्यादा, तो ये ऊपर वाला भी दो गुना दो गुना ज़्यादा होगा। इसका तीन का दो गुना कर लेंगे छः हो जाएगा, और अठारह का दो गुना कर लेंगे कितना आ जाएगा, छत्तीस। यही आंसर आ जाएगा छः और छत्तीस, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। दूसरा तरीका देखते हैं, दूसरा तरीका क्या करना है, देखिए कितना गुना बोल रहा है, छः गुना, ये उसका यहाँ पे इसका सन और फादर का रखेंगे, ये एक है तो ये छः गुना हो रहा है, ये कितना हो रहा है, छः गुना हो रहा है। उसके बाद चार वर्ष बाद, तो दोनों तरफ यहाँ पे चार प्लस कर लेंगे, यहाँ पे चार प्लस करना है, कितना हो रहा है, चार वर्ष बाद कितना हो रहा है, एक अनुपात में चार हो रहा है। तो यहाँ से ऐसे पहले बार में मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये छः जो बड़ा है उसमें से घट जाएगा, तो दो बच जा, तो दो बराबर, अब देखिए इससे मल्टीप्लाई होगा, चार चौके सोलह और सोलह में चार घट जाएगा, कितना आ जाएगा बारह, तो दो से एक कट जाएगा, एक बराबर कितना आ गया छः, तो ऊपर वाले में मल्टीप्लाई करना है, ये छः हो जाएगा और ये हो जाएगा छः गुना छः छत्तीस, यही आंसर आ जाएगा छः और छत्तीस, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अब ऑप्शन से बना के देखते हैं इसको, ऑप्शन से कैसे बनाना है। देखिए उम्र छः गुनी हो जाती है, तो छः गुना चार का छः गुना चौबीस है, ऑप्शन ए चेक कर रहे हैं। चार वर्ष बाद, तो चार वर्ष इसमें अगर जोड़ते हैं तो ये कितना आ जाएगा आठ, और इसमें चार वर्ष जोड़ लेंगे चौबीस में कितना आ जाएगा अट्ठाईस। अब चार गुना होना चाहिए, उम्र चार गुनी होगी, आठ का चार गुना अट्ठाईस होता है, नहीं होता, बत्तीस होगा, तो ऑप्शन नंबर ए गलत है। ऑप्शन नंबर बी चेक करेंगे, छः पंचे तीस हो रहा है, पहला यहाँ पे छः गुना हो रहा है। अब चार वर्ष बाद तो पाँच में चार जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा नौ, और चौंतीस में चार जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा चौंतीस। अब इसका चार गुना होना चाहिए, नौ गुना चार कर लेंगे कितना आ जाएगा छत्तीस, यहाँ दिया है चौंतीस, तो ऑप्शन नंबर बी भी गलत। ऑप्शन सी चेक करेंगे, छः गुना छः कर लेंगे छत्तीस हो रहा है, पहला रूल फॉलो हो रहा है। उसके बाद चार वर्ष बाद, तो चार वर्ष छः में चार जोड़ लेंगे दस आ जाएगा, और छत्तीस में चार जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा चालीस। अब इसका चार गुना होना चाहिए, दस का चार गुना चालीस है, तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। जो तरीका अच्छा लगे तीनों तरीका से बना के देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक व्यापार में ए बी द्वारा लगाई गई पूंजियों का अनुपात नौ अनुपात आठ है तथा उनके लाभों का अनुपात तीन अनुपात चार है। यदि ए का धन आठ माह तथा व्यापार में आठ माह तक व्यापार में लगा रहा हो तो बी का धन कितने समय तक व्यापार में लगा रहा हो। तो देखिए इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले ध्यान देना है ये कितना नौ और नौ अनुपात आठ में, तो यहाँ पे नौ गुना आठ लिखेंगे। तीन अनुपात चार में है और ए कितना कितना माह के लिए, आठ माह के लिए, तो ए आठ माह के लिए। इसको कितना हो रहा है अनुपात में लाभ हो रहा है तीन अनुपात चार, तो इसको तीन बटे चार लिखेंगे। आठ से आठ कट जाएगा, तीन से ऊपर से कट जाएगा, तीन तिया नौ, और ऐसे मल्टीप्लाई हो जाएगा। यहाँ पे x लिख सकते हैं, तो x बराबर कितना आ जाएगा बारह, चार तिया बारह, तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। बी का धन कितने के लिए, कितने समय के लिए लगा, बारह माह के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ए और बी की आय तीन अनुपात दो में है, प्रत्येक में उनका खर्च पाँच अनुपात तीन के अनुपात में है। यदि प्रत्येक एक हज़ार रुपये पर यदि प्रत्येक एक हज़ार रुपये बचाता है तो ए की आय बताएं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे तीन कमा रहा है और पाँच खर्च कर रहा है, तो ऐसा हो नहीं सकता है। तो क्या करना होगा, इसको दो गुना कर लेंगे, तो इधर भी दो गुना करना होगा, तो तीन दूना छः छः हो जाएगा और ये दो दूना चार हो जाएगा। अब ये खर्च कर रहा है, यहाँ पे इनकम लिख सकते हैं, इनकम, ये इनकम और एक्सपेंडिचर मतलब खर्च कर रहा है कितना, पाँच अनुपात चार में, पाँच अनुपात तीन में। अब देखिए यहाँ छः कमा रहा है, पाँच खर्च कर रहा है, बचा कितना रहा है एक, तो यहाँ पे सेविंग लिख सेविंग सेविंग लिख सकते हैं। और यहाँ पे चार कमा रहा है और तीन खर्च कर रहा है, बचा रहा है कितना एक, तो यही बोला है एक बराबर एक हज़ार। पूछा ए की आय कितनी है, आय मतलब इनकम कितना हो रहा है, यहाँ पे ए की आय छः अनुपात में हो रहा है, तो छः बराबर एक बराबर एक हज़ार, तो छः बराबर कितना आ जाएगा छः हज़ार। छः हज़ार देखिए ऑप्शन नंबर ए में है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। साठ लीटर दूध और पानी के मिश्रण में दस प्रतिशत पानी है, इसमें कितना पानी मिलाया मिलाने से पानी का अनुपात पच्चीस प्रतिशत हो जाए। तो इसके लिए क्या करना होगा, एक फार्मूला ध्यान में रखना होगा। साठ लीटर जो है, साठ लीटर साठ लीटर पहले लिख लेंगे। पानी के मिश्रण में दस प्रतिशत पानी मिला रहा है, तो सबसे पहले यहाँ पे देखना है दस प्रतिशत पानी मिला रहा है, इसमें कितना पानी मिलाने पर यह अनुपात पच्चीस प्रतिशत हो जाएगा। तो अंतर यहाँ यहाँ पे दोनों का अंतर देखना है कितने का है, पंद्रह का। तो इस जगह लिखेंगे पानी का साठ लीटर दूध और अंतर कितना का आ जाएगा पंद्रह का, घटाएंगे पच्चीस में दस पंद्रह का। और नीचे क्या लिखना है, हंड्रेड माइनस नई मात्रा, यहाँ पे लिख लेते हैं हंड्रेड माइनस नई मात्रा, हंड्रेड माइनस नई मात्रा, नई मात्रा इस जगह नीचे लिखना है। तो सौ में नई मात्रा कितना है, पच्चीस है, तो सौ में पच्चीस घटा लेंगे कितना आ जाएगा पचहत्तर, तो यहाँ पे लिखेंगे पचहत्तर। अब कटा सकते हैं पंद्रह पचे पचहत्तर और पाँच से ये कितने बार में कट जाएगा बारह बार में, तो यही आंसर आ जाएगा बारह लीटर, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक मिश्र धातु में 400 ग्राम में जस्ता तथा तांबा है, पाँच अनुपात तीन अनुपात में है, तदनुसार उस अनुपात को पाँच अनुपात चार में परिवर्तित करने के लिए कितना ग्राम तांबा और मिलाना चाहिए। तो यहाँ से इसको आसानी से बना सकते हैं। देखिए सबसे पहले जस्ता लिखेंगे और उसके बाद तांबा लिखेंगे, जैसे जस्ता लिख लेते हैं या जेड से भी लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे पाँच अनुपात तीन में है, लिख लिए पाँच अनुपात तीन। तदनुसार उस अनुपात में पाँच अनुपात चार में बनाने परिवर्तित करने के लिए कितना ग्राम तांबा मिलाना होगा। तांबा तो इधर चार है। अब देखिए ये टोटल कितना है, आठ है, इसके बराबर कितना दिया गया चार सौ ग्राम, तो इससे कितना गुना आठ पंचे चालीस, पचास गुना, तो यहाँ पे तीन है और यहाँ से एक बढ़ रहा है तो चार, एक बढ़ रहा है तो ये भी पचास गुना हो जाएगा, कितना आ जाएगा पचास। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, एक परीक्षा में पचहत्तर प्रतिशत उम्मीदवार अंग्रेजी में और साठ प्रतिशत उम्मीदवार गणित में उत्तीर्ण हुए, पच्चीस प्रतिशत दोनों में उत्तीर्ण हो गए, तो 240 उम्मीदवार परीक्षा में उत्तीर्ण हुए, कुल उम्मीदवार कितने थे? तो देखिए कुल उम्मीदवार जब भी बनाना है तो सभी में इस जगह पास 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 बोथ में भी पास रखना है। इसके लिए बहुत सारा तरीका है, तो दो तरीका आपको बताते हैं। सबसे पहले क्या करना है, पास का निकालना है। तो पास का निकालने के लिए यहाँ भी ये पास हो जाएगा, ये भी पास हो जाएगा और ये बोथ में भी पास रखना है और ये दोनों को जोड़ के बोथ वाले को घटा लेना है। तो कितना पास हो रहा है, पचहत्तर, यहाँ पे लिख लेते हैं पचहत्तर, साठ प्रतिशत पास हो रहा है, साठ लिख लेंगे। इसमें भी बोथ में भी पास होना चाहिए। पच्चीस प्रतिशत दोनों में फेल हो रहा है, उत्तीर्ण हो रहा है, तो सौ में पच्चीस घटा लेंगे कितना आ जाएगा पचहत्तर, कितना आ जाएगा पचहत्तर। अब ये दोनों को जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा एक सौ पैंतीस और एक सौ पैंतीस में पचहत्तर घटा लेंगे कितना आ जाएगा साठ। तो यही साठ प्रतिशत बराबर कितना दिया गया है दो सौ चालीस। तो एक प्रतिशत का निकाल सकते हैं, यहाँ जीरो से जीरो कट जाएगा, छः चौके चौबीस, कितना आ जाएगा चार, एक बराबर चार आ गया। तो हंड्रेड प्रतिशत के लिए इधर डबल जीरो लगा लेंगे, तो इधर भी डबल जीरो लगा लेंगे, कितना आंसर आ जाएगा चार सौ। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। दूसरा तरीका के लिए क्या करना है, देखिए दूसरा तरीका क्या करना है, इस जगह पास लिखेंगे, इस जगह भी पास लिखेंगे और बोथ में फैल रखेंगे, बोथ में फैल, और इसमें से हंड्रेड घटा लेंगे तो भी आंसर आ जाएगा। कितना पास हो रहा है, पचहत्तर प्रतिशत पास हो रहा है, साठ प्रतिशत फिर पास हो रहा है, और फैल यहाँ पे कितना हो रहा है, पच्चीस, यहाँ पे देखिए, तो ये इसको भी लिखेंगे, लेकिन इसमें से हंड्रेड घटाना होगा। सभी को जोड़े लेंगे एक सौ साठ आ जाएगा, इसमें से सौ घटा लेंगे कितना आ जाएगा साठ, यही साठ प्रतिशत बराबर दो सौ चालीस, जीरो से जीरो कट जाएगा, छः चौके चौबीस, एक बराबर चार, तो हंड्रेड प्रतिशत के लिए डबल जीरो, इधर भी डबल जीरो लगा लेंगे तो चार सौ आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, तीन पुरुष और पांच महिला किसी काम को चौदह दिन में कर सकते हैं, जबकि पांच पुरुष उसे चौदह दिन में कर सकते हैं। पांच पुरुष और पांच महिला उस काम को कितने दिन में करेंगे? तो देखिए बड़ा बनेगा लेकिन सभी को समझ में आ जाएगा। उसके बाद और शॉर्ट ट्रिक बताएंगे, समझने के बाद अब भी आसानी से बना लेंगे। तीन पुरुष और पांच महिला किसी काम को चौदह दिन में करते हैं, तो यहाँ पे बनाना शुरू करते हैं। तीन महिला और पांच, क्या बोला है, तीन पुरुष, तो तीन मेल लिखेंगे प्लस पांच फीमेल या पांच वीमेन लिख सकते हैं, तो पांच डब्लू लिख लेते हैं वीमेन। कितने दिन में कर रहा है, चौदह दिन में, यहाँ पे चौदह लिखेंगे। काम कितना है, एक ही काम है, तो इसके इसको नीचे लिखेंगे, ये चौदह है। बराबर में पांच पुरुष उसे चौदह दिन में कर सकते हैं, तो पांच पुरुष पांच मेल बराबर चौदह दिन, यहाँ पे मेल लिख सकते हैं, यहाँ पे पाँच एम, ये एम है बराबर मल्टीप्लाई में चौदह, काम कितना एक ही है, चौदह से चौदह कट जाएगा, और ये three M plus five W, तो ये थ्री एम जो है इधर घट जाएगा, तो फाइव डब्लू बराबर यहाँ से पाँच से तीन जो है इधर पाँच में घट जाएगा, तो कितना बचेगा टू एम, तो डब्लू बाय एम यहाँ से कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दो और नीचे आ जाएगा पाँच, एम बराबर पाँच और डब्लू बराबर दो। तो यहाँ पे यहाँ तक समझ गए। अब टोटल वर्क निकालने के लिए या तो इधर वाले का इस्तेमाल करेंगे या इधर वाले का, किसी एक तरफ से करेंगे। तो देखिए एम के जगह रख लेंगे, तो यहाँ पे एम के जगह रखेंगे तो ये टोटल वर्क आ जाएगा। तो देखिए पाँच गुना पाँच गुना चौदह, ये वाला टोटल वर्क आ गया। अब इसमें से बोल रहा है पांच पुरुष और पांच महिलाएं, तो इधर लिख सकते हैं पांच पुरुष और पांच महिलाएं। तो यहाँ से ध्यान से देना है, देखिए यहाँ क्या करना है, पांच पुरुष और पांच महिलाएं, एम ये डब्लू है, तो एम के जगह कितना रखेंगे, पाँच रखेंगे और डब्लू के जगह दो, तो पचे पच्चीस और पाँच दूना दस, कितना आ जाएगा पैंतीस, तो नीचे पैंतीस से भाग दे देंगे, आंसर आ जाएगा पाँच सत्ते पैंतीस, सात दूना चौदह और दो पंचे कितना आ जाएगा दस। तो देखिए दस किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है।
दूसरा तरीका क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ध्यान दे, देना है, ये बराबर देखिए एम पाँच एम बराबर दो वीमेन, इस जगह देखिए तीन पुरुष और पांच महिला किसी काम को चौदह दिन में कर सकते हैं और पांच पुरुष उसे चौदह दिन में कर सकते हैं। तो ये जो तीन पुरुष है, अगर यहाँ पे दो महिला और पुरुष ला लेंगे तो इसके बराबर हो जाएगा। तो टू एम बराबर यहाँ पे पांच फीमेल लिख सकते हैं या पांच वीमेन लिख सकते हैं, इसके बराबर हो जाएगा। तो किसी एक तरफ से लेना है, या तो वीमेन का लेंगे या मेन का लेंगे। अब देखिए पांच पुरुष चौदह दिन में करते हैं तो पाँच गुना चौदह करेंगे बराबर, या यहाँ पे देखिए ये पांच पुरुष और पांच महिला है, तो इधर एक इस जगह पुरुष के जगह दो मेल कर लेंगे और ये महिला है तो कितना हो जाएगा पाँच, ये पाँच महिला और पुरुष के जगह पांच पुरुष है तो इसका दो पुरुष हो जाएगा, तो पाँच दो कितना आ जाएगा सात, तो यहाँ पे सात लिखेंगे और इसको डी टू लिखेंगे। अब देखिए सात दूना चौदह और पाँच दूना दस, डी टू बराबर कितना आ जाएगा दस, यही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगर पीछे वाला समझ लेंगे तब ये आसानी से बना सकते हैं, ऐसे नहीं बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक परिवार में 24 दिन में 60 किग्रा चावल की खपत होती है, उसी परिवार में 18 दिन में कितना किग्रा चावल खपत होगा? तो इसके लिए क्या करना है, देखिए ध्यान से, ये चौबीस, 24 दिन में कितना 60 किग्रा, तो एक दिन का निकालने के लिए क्या करना होगा, साठ बटे चौबीस कर लेंगे, या तो कटा सकते हैं या जितना दिन का पूछा है वहाँ से भी बना सकते हैं। तो पन-, दो से कटा लेंगे, बारह दूना चौबीस और बारह पंचे साठ, एक बराबर कितना आ गया पाँच बटे दो। तो अठारह का निकालने के लिए इधर अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर भी अठारह से, क्योंकि अठारह दिन का पूछा है, तो दो से इसको कटा लेंगे, दोनों में अठारह, तो नौ पचे पैंतालीस, अठारह दिन में कितना किलो ख़त्म करेगा वह खपत होगा पैंतालीस। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।